नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन के स्पेशल सेगमेंट what's trending में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। आज की वीडियो में जिन हैशटैग्स के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं उनमें से पहला है हैशटैग हैप्पी बर्थडे खालिस्तानी कुत्ते, दूसरा है हैशटैग आस्क डी के, तीसरा है हैशटैग पीनलाइज एसएसआर किलर्स और आखिरी हैशटैग है happy birthday A R Rahman. सबसे पहले आपको बता दें कि आज Diljit Dosanjh का जन्मदिन है और लोगों का यह कहना है कि राइट विंग वाले लोगों ने उनके खिलाफ एक मोर्चा चलाया है और ये हैशटैग हैप्पी बर्थडे खालिस्तानी कुत्ते उसी मोर्चे की देन है। लेकिन उस हैशटैग ने सोशल मीडिया पर ऐसे आग पकड़ी है कि वो वर्ल्ड वाइड ट्रेंड में आ गया है। लोग इस हैशटैग के साथ अपने ट्वीट्स में लिख रहे हैं कि फार्मर प्रोटेस्ट तो बस एक बहाना था, असली मकसद Diljit Dosanjh का खालिस्तानी प्रोपेगेंडा चलाना था। आगे लिखा है कि गद्दारों के साथ ऐसा ही बर्ताव होना चाहिए और उन पर दया नहीं दिखानी चाहिए क्योंकि देश सबसे पहले आता है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि बहुत से लोग इसे राइट विंग का मोर्चा बोल रहे हैं, उसी से जुड़े कुछ पोस्ट भी हैं। एक ट्वीट में लिखा है कि मैं भक्तों की इस ट्रेंड की निंदा करता हूं, लेकिन Diljit Dosanjh आपके लिए स्पेशल गिफ्ट शेयर करना चाहता हूं। गिफ्ट के नाम पर ट्वीट में एक मीम अटैच किया गया है और मीम में कार्टून के तौर पर अमित शाह और नरेंद्र मोदी को दिखाने की कोशिश की गई है और इस पर लिखा है, इधर आजा शेर के पुत्र। और भी ना जाने किसने ऐसे ऐसे ट्वीट किए हैं जिसने Diljit Dosanjh की तस्वीर को एक कुत्ते की तस्वीर के ऊपर फोटोशॉप कर कर लगा दिया गया है और उन्हीं के जरिए उन्हें बर्थडे विशेस भेजी जा रही है। आपको बता दें कि Diljit Dosanjh किसानों के विरोध प्रदर्शन के दौरान लगातार किसानों के साथ खड़े हुए दिखाई दिए हैं, जहां कुछ लोगों ने उनकी इस चीज के लिए प्रशंसा की थी, लेकिन वहीं कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने Diljit Dosanjh पर खालिस्तानी होने के आरोप भी लगा दिए हैं। और आपको तो याद ही होगा कि दिल-, Diljit Dosanjh और कंगना रनौत के बीच में किसानों को लेकर बहुत बहस हुई थी। उस वक्त भी Diljit Dosanjh अपने क्रिस्प रिप्लाईज की वजह से हेडलाइंस में बने हुए थे। अब आ जाते हैं अपने अगले हैशटैग पर, जो है happy birthday A R Rahman. ये हमें आप में से किसी को बताने की जरूरत नहीं है कि ए आर रहमान ने अपने टैलेंट की वजह से देश के लिए कितना नाम कमाया है और हर किसी के मन में उनके लिए कितनी मोहब्बत है और यही मोहब्बत आज लोगों की प्यारी प्यारी विशेष के रूप में नजर भी आ रही है। अब चलिए आ जाते हैं अपने अगले ट्रेंड करने वाले हैशटैग पर, आस्क डी के। भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट खेल चुके दिनेश कार्तिक ने एक ट्वीट किया है जिसमें लिखा है कि क्वारंटाइन पीरियड काटने का सबसे अच्छा तरीका है Twitter पर लोगों के सवालों का जवाब देना। और इसके बाद क्या था, एक के बाद एक लोग उनसे सवाल पूछने लगे। इनमें जहां लोग दिनेश कार्तिक से धोनी और उनकी बेटी जीवा के बारे में सवाल पूछ रहे हैं, तो कुछ ऐसे लोग हैं जो अलग-अलग टाइप के कैच में अच्छा कौन सा होता है ये भी पूछ रहे हैं।
तो वहीं एक ऐसे भी शख्स हैं जिन्होंने अपने ट्वीट में दिनेश कार्तिक से ये पूछा है कि क्या वो इंसान के जीवन का असली अर्थ जानते हैं? क्या दिनेश कार्तिक जानते हैं कि एक इंसान आत्मा बनकर सतलोक में लौट जाना चाहता है? इंसानों के पास वाकई बहुत फ्री टाइम है। एक पोस्ट ऐसा है जिसने तो पहले दिनेश कार्तिक से नाराज ना होने का आग्रह किया है और उसके बाद ये उनसे ये पूछा है कि Facebook पर दिनेश कार्तिक का जो पेज बनाया गया है, जो उनका मीम पेज बनाया गया है, उस पर दिनेश कार्तिक के क्या विचार हैं। अब आ जाते हैं हम हमारे आज के आखिरी हैशटैग पर, penalise SSR killers. Sushant Singh Rajput को इंसाफ न मिलने का गुस्सा उनके चाहने वालों के मन में भरा हुआ है और ये गुस्सा Twitter पर बाहर आता ही रहता है, क्योंकि हर रोज कोई ना कोई सुशांत सिंह राजपूत से जुड़ा हैशटैग आपको Twitter पर ट्रेंड करता नजर आ ही जाएगा। एक ट्वीट है जिसमें उस शख्स की तस्वीर लगाई गई है जो अपने आप को सुशांत सिंह राजपूत का बेस्ट फ्रेंड बता रहा था। इस शख्स का नाम है संदीप सिंह। इसमें लिखा गया है कि यह आदमी पूरी क्राइम सीन का इंचार्ज था और कहता है कि सुशांत का बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन सुशांत के परिवार से इसका कोई संपर्क तक नहीं था। एक पोस्ट है जिसमें यह दिखाने की कोशिश की गई है कि रिया चक्रवर्ती के फेवर में ट्वीट करने के लिए लोगों को पैसे दिए जा रहे हैं। ट्वीट में दो तस्वीरें अटैच की गई हैं। एक है जिसमें जस्टिस ऑफ रिया नाम के पेज से एक पोस्ट किया गया है और उसमें लिखा गया है कि रिया के लौटने से हम सब बहुत खुश हैं, रिया को हम सब की तरफ से बहुत सारा प्यार और हिम्मत। रिया चक्रवर्ती हिम्मत और ताकत का उदाहरण है। और इसके ठीक बगल में एक और तस्वीर लगाई हुई है जिसमें लिखा गया है कि आपके अकाउंट में दो रुपए की रकम भेज दी गई है उस ट्वीट की वजह से जो आपने रिया चक्रवर्ती के फेवर में किया था। और मैसेज भेजने वाले हैं रिया चक्रवर्ती के पीआर। दुख की बात तो ये है कि सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ मिले ना मिले, लेकिन लोगों को एक लंबे वक्त के लिए मीम मटेरियल जरूर मिल गया है। आज के ट्रेंड्स में बस इतना ही। कल शाम आपसे फिर मुलाकात होगी और इस शो के जरिए we will keep you updated with what's trending. इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो Janta Junction के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है, आप उसकी मदद से डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे हैं पीयूष चौरसिया और आप देख रहे हैं Janta Junction.